Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ मानसून Hair Care Routine की वीडियो शेयर करूंगी, Oiling की वीडियो शेयर करूंगी। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे, क्योंकि ये वाली वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़, आज मैं Oiling जो कर रही हूँ उसमें मैं जो चीज़ों का यूज़ कर रही हूँ आप देख सकते हैं। कैस्टर ऑयल का मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। इसका मैंने किस तरह से यूज़ करना है वो मैं आपको आगे बताऊँगी। प्याज का मैं यूज़ कर रही हूँ, इसमें प्याज हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। नारियल का तेल मैं यूज़ कर रही हूँ। इन तीनों चीज़ों को मिक्स करके मुझे ऑयल बनाना है। ये तीनों ही चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। तो सबसे पहले प्याज को हमने इस तरह से ग्राइंड कर लेना है। तो गाइज़, आप ना अगर ये वाला ऑयल बना रहे हैं तो आपको रेड कलर का प्याज का यूज़ करना है, वाइट कलर के प्याज का यूज़ नहीं करना है। जितनी आपको क्वांटिटी चाहिए उतनी ही लीजिए। तो मैंने एक छोटा प्याज लिया, उसमें से उसका रस निकाल लिया है। मैंने यहाँ पर ऑयल बनाना है, ऑयल में प्याज का रस मैंने डालना है, इसीलिए मैंने जो प्याज के रस की क्वांटिटी है वो सिर्फ एक चम्मच ली है। नारियल का तेल मैंने यहाँ पर यूज़ किया, आप चाहे तो आलमंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। नारियल का तेल आप तीन से चार चम्मच यूज़ कर सकते हैं। कैस्टर ऑयल की हमें कुछ बूंदें ही यूज़ करनी है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा थिक होता है, बहुत ज़्यादा चिपचिपा होता है और गर्मियों की वजह से आप इसकी कुछ ड्रॉप्स ही यूज़ कीजिए। इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। कॉटन की हेल्प से मुझे सारी स्कैल्प पर, लेंथ पर अच्छी तरह से Oiling करनी है। बालों पर बहुत ज़्यादा मसाज नहीं करनी है, क्योंकि जो भी चीज़ें हमने इसमें डाली है ना, वो सारी चीज़ों का असर हमारे बालों पर अच्छी तरह से जाए। इसी तरह इसीलिए मैं कॉटन का यूज़ कर रही हूँ, कॉटन से Oiling कर रही हूँ। जो हमने प्याज का रस इसमें डाला उससे हमारे बाल इतने ज़्यादा लंबे, घने, मजबूत होंगे। अगर आपको वाइट हेयर की प्रॉब्लम है वो आपकी प्रॉब्लम ठीक होगी। दो मुँही अगर आपके बाल है ना, तो आप बालों की थोड़ी थोड़ी नीचे से ट्रिमिंग करवा लीजिए, तब भी आप प्याज का रस यूज़ कर सकते हैं। आपको हफ्ते में दो बार इस ऑयल का यूज़ करना है। हफ्ते में दो बार इसी तरह से आपको Oiling करनी है। जो अब सीज़न स्टार्ट होने वाला है मानसून के बाद, उसमें हमारे बाल इतने ज़्यादा झड़ते हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा हो जाती है कि हम परेशान हो जाते हैं कि हमारे बाल क्यों झड़ रहे हैं। तो अगर आप ये वाला ऑयल बनाकर हफ्ते में दो बार यूज़ करेंगे ना, तो आपकी हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आप नारियल की तेल अगर आपके पास नहीं है तो आप आलमंड ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं, बट आपको Oiling इसी तरह से करनी है, कॉटन से करनी है, हल्के हाथों से करनी है और मसाज बहुत ज़ोर ज़ोर से बालों पर नहीं करनी है, क्योंकि इस सीज़न में हमारे बाल वैसे भी बहुत ज़्यादा वीक हो जाते हैं, बाल बहुत झड़ने लग जाते हैं, इसीलिए हमें कॉटन का यूज़ करना है।
एक तो कॉटन से बहुत अच्छी तरह से तेल सारे बालों पर लग जाता है, जड़ों तक अच्छी तरह से तेल लग जाता है। जितनी आपको क्वांटिटी चाहिए उतनी आप क्वांटिटी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याज का रस सिर्फ एक चम्मच डाला है, क्योंकि ना प्याज के रस की स्मेल बहुत ज़्यादा होती है और इस ऑयल को मैंने दो से तीन दिन के लिए अपने बालों में रखना है, इसीलिए मैंने एक प्याज एक चम्मच मैंने प्याज का रस यूज़ किया है और इसमें मैंने नारियल का तेल यूज़ किया है। इससे प्याज के रस की स्मेल बिल्कुल ख़त्म हो गई थी और तीन दिन बाद मैंने हेयर वॉश किया था। कैस्टर ऑयल की हमें कुछ ड्रॉप्स ही यूज़ करनी है, क्योंकि कैस्टर ऑयल हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, इसके इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं, बट इसकी इसे हमें एज अ ऑयल यूज़ नहीं करना है। इसकी कुछ बूंदें ही हमने इसमें मिक्स करनी है, उससे ही हमें बहुत अच्छे फ़ायदे देखने को मिलेंगे। हमारे बालों की जितनी भी समस्या है ना वो सारी कैस्टर ऑयल से ख़त्म हो जाएगी। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा थिन है, बहुत पतले हैं, तब आप कैस्टर ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। हेयर फॉल की अगर आपको प्रॉब्लम है, बहुत कम इसकी क्वांटिटी आपको यूज़ करनी है और आपकी बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा इससे इंक्रीज़ होगी, बस आपको इसकी क्वांटिटी काफ़ी कम यूज़ करनी है। नारियल का तेल तो वैसे भी हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, समर और विंटर दोनों में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। Oiling आप देख सकते हैं मैं किस तरह से कर रही हूँ, सारे बालों पर बहुत अच्छी तरह से Oiling करनी है। आप चाहें ना अकेला प्याज का रस, बड़ा प्याज लेकर उसका अच्छी तरह से रस निकाल कर अपने बालों पर लगाएं, ड्राई हेयर पर लगाएं और दो से तीन घंटे इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए। चाहे तो एक घंटा भी आप रख सकते हैं, उसके बाद हेयर वॉश कर लीजिए। अगर आप ऐसा भी करते हैं तब भी आपकी हेयर फॉल की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी, वाइट हेयर की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। आपके बाल इतने ज़्यादा लंबे, मजबूत, घने बनेंगे, क्योंकि प्याज हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। आजकल तो अनियन ऑयल भी इतने अच्छे अच्छे मार्केट में आ गए हैं। तो जो मैंने आज आपको तरीका बताया, आप इस तरीके से अगर हफ्ते में दो बार Oiling करेंगे ना तो आपको बहुत अच्छे फ़ायदे देखने को मिलेंगे, क्योंकि इसमें हमने प्याज का भी यूज़ किया है, कैस्टर ऑयल का भी यूज़ किया है और हमने नारियल के तेल का यूज़ भी किया है। आप चाहें तो इसमें एक विटामिन ई का कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं, वो भी हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। गर्मियों की वजह से हमें बहुत ज़्यादा चीज़ें इसमें ऐड नहीं करनी है, क्योंकि जितनी ज़्यादा हम चीज़ें ऐड करेंगे उतनी ज़्यादा हमें स्वेटिंग की प्रॉब्लम होगी। तो मसाज का तरीका आप देख सकते हैं कि किस तरह से आपको अपने बालों पर मसाज करनी है। हमें अपने बालों पर इस तरह से मसाज करनी है कि टेंगल्स बिल्कुल भी ना पड़े, क्योंकि जितने ज़्यादा टेंगल्स पड़ेंगे उतनी फिर हमें टेंगल्स निकालने में परेशानी होगी, हमारी हेयर फॉल होगा। इस तरह से ना अपनी नेक पर, कानों के पीछे, फोरहेड पर अच्छी तरह से मसाज करें, बिल्कुल हल्के हाथों से मसाज करें ताकि आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो भी बिल्कुल ठीक रहे। बालों पर अगर हम सही तरह से मसाज करें, हफ्ते में दो बार अच्छी तरह से Oiling करें, तो हमारे बालों को कोई भी किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी।
जितनी आपको नीड है उतना ही ऑयल का यूज़ कीजिए। ये ज़रूरी नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा हैवी हेयर Oiling करनी है। मैंने यहाँ पर सिर्फ तीन से चार चम्मच तेल बनाया है, छोटे चम्मच मैंने यूज़ किए हैं और मेरे बालों पर बड़ी अच्छी तरह से लग गया है। इसके बाद मैंने कॉम्बिंग की है, ब्रेड लूज़ ब्रेड बनाकर रखी है। बस ये तरीका आप अपना लीजिए, सिर्फ इन तीन चीज़ों से ही आपको अपने बाल इतने ज़्यादा सुंदर लगने लग जाएंगे ना कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। बिना कोई पैसा खर्चे आप अपने बालों को बहुत ही ज़्यादा सुंदर बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि महंगे प्रोडक्ट या प्रोफेशनल प्रोडक्ट यूज़ करके ही हम अपने बालों को मजबूत घना बना सकते हैं। नहीं फ्रेंड्स, हम घर की चीज़ें को चीज़ों का यूज़ करके भी अपने बालों की अच्छी केयर कर सकते हैं। तो देखिए बालों पर अच्छी तरह से मैंने कॉम्बिंग की है, जिस तरह से मैंने मसाज की है, Oiling की है, उससे बालों में बिल्कुल भी टैंगल्स नहीं पड़े हैं। अच्छी तरह से मैंने कॉम्बिंग कर ली है। इसके बाद ना आपको लूज़ ब्रेड बना कर रखनी है, बालों को ओपन नहीं रखना है और ना ही आपको जूड़ा करके रखना है। ज़्यादा अगर आप जूड़ा करके रखते हैं ना, या फिर बन बनाकर उसके ऊपर टाइट रबड़ बैंड डालकर रखते हैं ना, इससे भी आपके बाल टूटते हैं, आपके बाल कमज़ोर होते हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम होती है। आपको लूज़ ब्रेड बनाकर रखनी है। तो देखिए सिर्फ इतने आसान तरीके से आप अपने बालों को कितने कितना सुंदर बना सकते हैं। होप गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye.